Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए green olympiad के क्वेश्चंस, जिसे आप यूज कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए, ताकि आप green olympiad exam में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सको। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। ये है क्वेश्चन जिसमें आपसे पूछा जा रहा है agriculture field need to be irrigated for which of the following reason और रीजंस। यानी इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा जा रहा है जो भी एग्रीकल्चर फील्ड्स होते हैं उसमें इरिगेशन क्यों किया जाता है, इसके पीछे का रीजन आपसे पूछा जा रहा है। ये एक रीजन भी हो सकते हैं या फिर बहुत सारे रीजन भी हो सकते हैं। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं जिसमें से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है to enable germination of seed, कि सीड जो होते हैं यानी जो बीज जो होते हैं वो अच्छे से जर्मिनेट हो सके, इसलिए ये प्रोसेस कंप्लीट किया जाता है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि transport of nutrients from the soil to the plant, यानी कि मिट्टी के अंदर जो भी न्यूट्रिशन होते हैं उसमें ट्रांसपोर्ट करने के लिए प्लांट्स के अंदर, इसलिए इरिगेशन करना जरूरी होता है। थर्ड ऑप्शन है जिसमें आपको बोला जा रहा है कि protect crop from the frost and the hot air current, यानी कि जो भी क्रॉप वगैरह होते हैं उसे अच्छे से एक तरह से प्रोटेक्ट करने के लिए ही इरिगेशन वगैरह किया जाता है। तो तीन ऑप्शंस तो ये आपको दे दिए गए। फोर्थ ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि जो तीनों ऑप्शन है यानी ए, बी और सी, ये तीनों की तीनों ऑप्शन करेक्ट है, जिसलिए यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है ऑल the above. अब आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। आप लोगों ने खेत में जरूर देखा होगा जो इरिगेशन एक्टिविटी की जाती है उसके करने की ये सारी वजह ही बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि उसे जर्मिनेट हो सके सीड इसलिए किया जाता है, सोइल के अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसे प्लांट्स के अंदर ट्रांसफर कर सके इसलिए भी किया जाता है, और खासतौर पे जो भी क्रॉप वगैरह होता है उसे अच्छी प्रोटेक्शन मिल सके इसलिए भी इरिगेशन किया जाता है। यानी कि ये कह सकते हो कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है when water is provided drop by drop at the roots of the plants it is known as. अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा जा रहा है कि जब भी हम लोग प्लांट्स वगैरह के रूट में वाटर प्रोवाइड करते हैं, और ये जो वाटर प्रोवाइड करते हैं बहुत सारा पानी एक, एक बार में डालने की जगह ड्रॉप बाय ड्रॉप प्रोवाइड करते हैं, तो इस प्रोसेस के बारे में पूछा जा रहा है जो कि रूट्स के प्लांट्स के रूट के अंदर जो पानी प्रोवाइड कर रहे हैं इसे बोला क्या जाता है, इस मेथड को आपको आइडेंटिफाई करना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है इसे डॉपलर मेथड बोला जाता है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे ड्रॉप इरिगेशन बोला जाता है, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इसे ड्रिप इरिगेशन बोला जाता है, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे स्प्रिंकल इरिगेशन बोला जाता है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए और जरूर कमेंट करके भी बताइएगा कि आपका आंसर क्या है। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपको जो सी ऑप्शन दे रखा है यानी कि ड्रिप इरिगेशन, इसका करेक्ट आंसर है। यानी कि जब भी हम किसी भी प्लांट के रूट के अंदर वाटर प्रोवाइड करते हैं और खासतौर पे पानी एक साथ डालने की जगह ड्रॉप बाय ड्रॉप प्रोवाइड करते हैं, तो इस मेथड को हम लोग बोलते हैं ड्रिप इरिगेशन। तो इसलिए यहाँ पे सी ऑप्शन जो दे रखा है ये बिल्कुल करेक्ट है।
इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे आर्टिकल के बारे में, एक एक्ट के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन कुछ इस टाइप से है, the wild life protection act 1972 applies to all the states of India except. अब देखिए हमारी कंट्री में जो वाइल्ड लाइफ है, यानी कि जो एनिमल्स वगैरह जो जंगल में रहते हैं, उनके प्रोटेक्शन के लिए एक्ट बनाया गया है। 1972 में इस एक्ट को लाया गया था, इसलिए इस एक्ट का नाम भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है। अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जो हमारी कंट्री इंडिया है, इसके अंदर जितने भी स्टेट्स हैं सब जगह ही लागू होता है ये, ये लॉ, ये एक्ट, लेकिन एक स्टेट ऐसा है जहां पर ये लागू नहीं होता है। तो इस आपके अकॉर्डिंग वो स्टेट कौन सा है ये आपको चूज करना है। देखिए ऑप्शन ए में आपको बोला जाए गोवा, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है आंध्र अरुणाचल प्रदेश, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि जम्मू एंड कश्मीर, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है नागालैंड। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें, देखिए आज के टाइम पे जो जम्मू एंड कश्मीर है यानी जे एंड के है, ये आज के टाइम पे से स्टेट ना बोल करके यूटी बोला जाता है, और इसके अंदर से लेह लद्दाख वाला जो रीजन है उसे अलग कर दिया गया है। लेकिन ये क्वेश्चन जो है पहले यानी कि प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, जब पहले, जब जम्मू एंड कश्मीर स्टेट्स हुआ करता था तब ये क्वेश्चन था, इसलिए थोड़ा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। प्रीवियस ईयर का पेपर है, पुराना पेपर है, वहां से मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो जम्मू कश्मीर इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि जम्मू कश्मीर जिस टाइम स्टेट वगैरह हुआ करते थे उस टाइम पे ये क्वेश्चन लागू होता है। आज के टाइम पे जम्मू कश्मीर स्टेट ना होकर के ये यूनियन टेरिटरी है, यानी कि यूटी हो गया है। तो जैसे ये क्वेश्चन है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है ये जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होता था, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए एक, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ देता हूं, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि हमारी कंट्री में नंबर ऑफ स्टेट्स कितने हैं, ठीक है, वो आपको बताना है, और नंबर ऑफ यूटीज कितने हैं ये भी आपको कमेंट करके बताना है। और जितने भी यूटी हैं इनके नाम जरूर लिखिए, क्योंकि यूटी कम है इसलिए मैंने आपको बोला है कि जितने भी यूटी हैं इनके नाम आप कमेंट में नीचे मुझे भी जरूर बताना। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सी यूज कर सकते हैं, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है which one of the following is an elephant reserve located in Orissa in India. हमारी कंट्री के अंदर जो उड़ीसा एक स्टेट है उसके रिगार्डिंग में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यहाँ पे एलिफेंट से रिलेटिव एक रिजर्व है, यानी कि जैसे नेशनल पार्क वगैरह होते हैं वैसे एलिफेंट रिजर्व है एक, उस एलिफेंट रिजर्व के बारे में आपको बताना है उसका नाम क्या है। और ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है जिसमें आपको बोला जा रहा है सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व जो है ये उड़ीसा के अंदर लोकेटेड है। सेकंड ऑप्शन आपको बोला जा रहा है कि महानंदी एलिफेंट रिजर्व जो है ये लोकेटेड है उड़ीसा के अंदर। और थर्ड ऑप्शन आपको बोला जा रहा है कि अन्नामुड़ी एलिफेंट रिजर्व जो है ये उड़ीसा के अंदर लोकेटेड है। और फोर्थ ऑप्शन आपको बोला जा रहा है कि गारो हिल एलिफेंट रिजर्व जो है ये उड़ीसा के अंदर लोकेटेड है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें, यानी कि उड़ीसा के अंदर हम बात करें कि भी कौन सा एलिफेंट रिजर्व है, तो वो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि महानंदी एलिफेंट रिजर्व जो है ये उड़ीसा के अंदर लोकेटेड है। बाकी क्वेश्चन कई बार ऐसा भी आ सकता है कि यहाँ पे जैसे उड़ीसा के बारे में पूछा गया, किसी और स्टेट के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। तो जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में अलग अलग जो एलिफेंट रिजर्व है इनके बारे में आप थोड़ा पढ़ सकते हैं कि सिंहभूम टाइगर एलिफेंट रिजर्व कौन से स्टेट में लोकेटेड है, अनामुड़ी कौन से स्टेट में लोकेटेड है और गारो हिल कौन से स्टेट में लोकेटेड है। ठीक है, ये चीज आप गूगल पे जरूर सर्च करना और हो सके तो कमेंट करके मुझे भी बताना कि भी कौन से स्टेट में लोकेटेड है। लेकिन इस क्वेश्चन की बात करें यानी कि उड़ीसा के अंदर बात करें तो वो आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है name the world's first global environmental organisation, यानी कि पूरी दुनिया के अंदर जो कह सकते हो इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट की गई है उसका नाम आपको बताना है। ठीक है, ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे, दे रखे हैं, इन चारों में से करेक्ट आंसर आपको चूज करना है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ठीक है, सेकंड ऑप्शन आपको बोला जा रहा है आई यू सी एन और थर्ड ऑप्शन आपको बोला जा रहा है यू एन ई पी और फोर्थ ऑप्शन बोला जा रहा है द नेचर कंजर्वेंसी। तो इन चारों में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। अगर हम वर्ल्ड वाइड बात करें कि कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो सबसे पहले सेटअप की गई थी तो वो है आई यू सी एन, यानी कि जो आपको ऑप्शन बी दे रखा है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही करे हैं। बाकी ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है सबसे पहले तो उनका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, तो आप फुल फॉर्म जरूर याद कर लीजिए इन सब जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है। साथ के साथ इनका जो डेट है कि कब ये एस्टेब्लिश की गई थी वो भी आपको पता होना चाहिए। साथ के साथ इनका जो हेडक्वार्टर है, ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाए तो आप इजिली इनका आंसर कर सको। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही है। आई होप आपने green olympiad exam की अच्छी प्रिपरेशन की होगी। अब तक मैंने आपको 35 वीडियोस बना के दिया है और उम्मीद करता हूं कि आपने सारी वीडियो जरूर देखी होगी। ठीक है, तो कल आपका green olympiad का एग्जाम है, तो आप लोगों को ऑल द बेस्ट। अच्छे से एग्जाम में सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना और मुझे भी बताना कि आपका एग्जाम कैसा हुआ। ठीक है, एग्जाम देने के बाद जब वापस स्कूल से घर आओगे आप तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपका एग्जाम कैसा हुआ, आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें और कितने मार्क्स आपके आ सकते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करिएगा। और हाँ, चैनल फ्रेंड्स एट प्रिपरेशन और MrKrishnaShah दोनों ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। बाकी आप लोग केंद्रीय विद्यालय के अगर स्टूडेंट हैं तो आप लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है। ठीक है, और साथ के साथ अगर आप मुझसे WhatsApp पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो उसका लिंक भी नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो और मुझे फॉलो कर सकते हो। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां मैसेज करके आप अपने डाउट्स वगैरह जो भी आपकी क्यूरीज है वो मुझसे पूछ सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही है। बाकी फर्दर अगर अभी भी लगता है आपको कि आपकी प्रिपरेशन में थोड़ी बहुत कमी है तो वो जो कंपाइल्ड वीडियो है एमसीक्यू वाली, जिसके अंदर मैंने सारे क्वेश्चंस एक कंबाइंड करके एक बड़ी वीडियो जो बनाई है उसे ज़रूर एक बार देख लेना, ताकि अगर कुछ भी मिस रह गया, कुछ में प्रिपरेशन आपकी थोड़ी बहुत कमी रह गई तो वहाँ आपकी पूरी हो सके और आप एग्जाम में एक अच्छी रैंक स्कोर कर सको। ठीक है, तो all the best for exam, bye bye.